national health authority की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। इस अपडेट के तहत वैसे लोग जिनका आयुष्मान कार्ड नहीं बना हुआ है, वे मात्र आधार ई केवाईसी के द्वारा अपने मोबाइल या कंप्यूटर से घर बैठे हुए अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं और उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। जिन लोगों को नहीं पता है कि आयुष्मान कार्ड क्या होता है, उन्हें मैं बताना चाहूँगा, आयुष्मान कार्ड एक health ID card होता है जिसमें कि हर एक परिवार को पाँच लाख रुपए तक पर साल इलाज करवाने की फ्री सुविधा दी जाती है। तो अगर आप लोगों का भी आयुष्मान कार्ड नहीं बना हुआ है तो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से करते हैं और इसे डाउनलोड किस प्रकार से करते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने जा रहा हूं, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए।
जैसा कि अगर आप Setu dot P M J A Y dot G O V dot in website को विजिट करेंगे तो यहाँ आने के बाद आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, how to get Ayushman card, यानी एक नई वेबसाइट है। यहाँ पर देखिए आप तीन स्टेप में अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। सबसे पहला स्टेप कहता है register yourself and search beneficiary, और सेकेंड में do your KYC and wait for approval, और थर्ड में जब आपका केवाईसी अप्रूव्ड हो जाएगा तो आप अपने आयुष्मान कार्ड को यहीं से डाउनलोड भी कर पाएंगे। इस वेबसाइट को विजिट कर लेनी है। वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पर देखिए register yourself and search beneficiary के नीचे जो आपको रजिस्टर का ऑप्शन दिखाई पड़ेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए सेल्फ रजिस्ट्रेशन में सबसे पहले आपको कहता है अपना दस अंकों का मोबाइल नंबर और आधार कार्ड संख्या दर्ज करके आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आधार ओटीपी ऑथेंटिकेशन का आपको एक डिस्क्रिप्शन दिखाई पड़ेगा। यहीं पे आई here by वाले चेक बॉक्स को आपको इनेबल कर देना है। जैसे ही आप इसे इनेबल करेंगे तो आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी। आपको उस ओटीपी को दर्ज करके वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। ओटीपी दर्ज करके जैसे ही आप वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए पेज लोडिंग लेगा। पेज लोडिंग लेने के बाद अगले पेज पर आपको यह रीडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पर देखिए कहता है e KYC has been verified successfully. अब आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेज को अगर आप नीचे करेंगे तो आपका पर्सनल डिटेल्स यानी कि आपके आधार कार्ड से सारी डिटेल्स यहाँ पर ऑटोमेटिक चली आएगी और जो भी आपका पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड होगा आपके आधार कार्ड में वो फोटो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे कहता है कम्युनिकेशन एड्रेस डिटेल्स, तो अगर आपका आधार कार्ड पर जो एड्रेस है वही आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है तो आप बस इस चेक बॉक्स को इनेबल करेंगे तो आपका सारा पता ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो जाएगा। अब यहाँ पे कहता है रोल डिटेल्स में एप्लीकेशन टाइप पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर B I S two point O पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे कहता है पेज को थोड़ा अगर नीचे करेंगे तो कहता है please check this box if you want to choose your own login ID. आपको इस चेक बॉक्स को इनेबल करना है और लॉगिन नेम में कुछ भी आप अपना हिसाब से अपना यूजर नेम रख सकते हैं। यूजर नेम टाइप कर देने के बाद पेज को ऊपर कीजिए और यहाँ क्रिएट पर आपको क्लिक कर देना है।
यहाँ पे कहता है प्लीज सेलेक्ट रोल, तो आपको सेलेक्ट रोल पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिलता है सेल्फ यूजर, तो आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है और फिर से आपको क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए log in has been created for Kiran two seven nine, तो जो भी आपने यूजर नेम लिखा होगा वो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ जाएगा। अब यहाँ आप फिर से ओके पर क्लिक कर देंगे। रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी हो जाने के बाद यहाँ पर अब आपको do your KYC पर क्लिक करना है। यहाँ आने के बाद यहाँ पे कहता है साइन इन, तो आपको अपना दस अंकों का मोबाइल नंबर दर्ज करके साइन इन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आपकी लॉगिन आईडी, स्टेट नेम और यहाँ पर ऑथेंटिकेशन मोड आपको देखने को मिलेगा। नीचे में आपको वेरीफाई का एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा होगा, आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाती है, आपको उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करके वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको OTP has been verified successfully का आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा, आपको ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर पेज लोडिंग लेगा, जहाँ पर कि अब आपको बेनिफिशरी को सर्च कर लेना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, अर्बन और रूरल। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आप रूरल को सिलेक्ट करेंगे और अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आप अर्बन को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट स्टेट पर क्लिक करके आप अपने स्टेट को सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल यह सुविधा कुछ ही स्टेट में जारी किया गया है, जिस स्टेट के नाम अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहे होंगे। बहुत जल्द ही यह सुविधा सारे स्टेट में जारी हो जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही सभी स्टेट में यह जारी होगी, मैं इस पर एक अलग से वीडियो बनाकर आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेने के बाद अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो फिर आपको अपने ब्लॉक को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद कहता है सिलेक्ट विलेज, आप इस पर क्लिक करके इस लिस्ट में से अपने गांव को सिलेक्ट कर लेंगे, यानी विलेज को सिलेक्ट कर लेंगे। अब जैसे ही आप पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इस गांव में जितने भी सारे लोगों का आयुष्मान कार्ड बना हुआ होगा उन सारे लोगों की डिटेल्स आपको यहाँ पर दिख जाएगी। अगर आप पेज को थोड़ा स्क्रॉल करेंगे साइड में तो यहाँ पर देख लीजिए कार्ड स्टेटस आपको एक देखने को मिलेगा। जिनका आयुष्मान कार्ड बन चुका है तो उनका यहाँ पर कंप्लीट का ऑप्शन आपको देखने का देखने को मिलेगा और जिन लोगों का आयुष्मान कार्ड नहीं बना हुआ है तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा कार्ड नोट मेड। तो यहीं पर आप आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं और आयुष्मान कार्ड बना भी सकते हैं। तो जिन लोगों का कार्ड नोट मेड है या अगर आपको इस लिस्ट में सर्च करने में परेशानी हो रही है अपना नाम, तो यहाँ पर आपको एक सर्च का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहां पर कि आप अपना नाम लिखकर सर्च कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक सुमन सर्च किया, सर्च करने के बाद आप लोग वेट करेंगे तो जितने भी सारे सुमन नाम से होंगे उन सारे लोगों की यहाँ पर देखिए डिटेल्स आ जाएगी। तो यहाँ पर देख लीजिए ये आ चुकी है कुछ लोगों की डिटेल्स।
तो कार्ड नोट मेड के बगल में जो आपको व्यू का ऑप्शन देखने को मिलता है, अब आप व्यू पर क्लिक करेंगे। व्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स देखने को मिल जाती है। आपको नया आयुष्मान कार्ड बनवाने के लिए यहाँ पर अपना राशन कार्ड नंबर फिल करके गेट डिटेल्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो आगे आपको यहाँ पर इंटर योर डिटेल्स, जहां पर कि आपको अपना डिटेल्स फिल करना होगा और सेकेंड में उसके बाद आपको जितनी भी सारी आपने डिटेल्स भरी होगी उसका आपको रिव्यू दिख जाएगा और ई के वाई सी के लिए आपकी डिटेल्स सबमिट की जाएगी। यहाँ पर देखिए लिंक योर आधार का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि आपका केवाईसी के लिए आप यहाँ पर सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जैसे ही आपको अप्रूवल मिल जाएगा तो आप यहां से ही अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड भी कर पाएंगे। दोस्तों, मैं बिहार से हूं और बिहार में अभी यह प्रक्रिया जारी नहीं हुई है, इसलिए मैं आगे आपको वीडियो में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस नहीं बता पा रहा हूं। अब यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जिन लोगों का आयुष्मान कार्ड बन चुका है वो इसे डाउनलोड किस प्रकार से कर पाएंगे। इनका आयुष्मान कार्ड बन चुका है, यहाँ पर देख लीजिए जिनके सामने में कंप्लीट का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। अगर आप व्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलता है आपको और ऐड मेंबर का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर आपको अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करना है तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर या आधार कार्ड संख्या दर्ज करके गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। फिर आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाती है, उस ओटीपी को दर्ज करके वेरीफाई एंड प्रोसीड पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको आपके आयुष्मान कार्ड का प्रीव्यू देखने को मिल जाता है, जहां से कि आप अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन अगर आपके फैमिली के मेंबर में किसी भी ऐसे लोगों का नाम आयुष्मान कार्ड में नहीं जुड़ा हुआ है, लेकिन आपके परिवार के किसी एक भी सदस्य का अगर नाम जुड़ा हुआ है तो आप यहीं पर देखिए ऐड मेंबर पर क्लिक करके अपने घर के सदस्यों को भी यहाँ पर जोड़ सकते हैं और उनका भी आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। यहाँ पर बस आपको उनका मोबाइल नंबर दर्ज करके गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है और वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। फिर उनकी कुछ डिटेल्स आपसे मांगी जाएगी, उस डिटेल्स को फिल करना है और इस तरह से आप लोग आयुष्मान कार्ड के लिए अपने घर के मेंबर को भी जोड़ पाएंगे। तो दोस्तों ये था कुछ नया अपडेट आप लोगों के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई लेटेस्ट वीडियो डालूं आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। धन्यवाद।